नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sports Fact में। मैं हूं अजय ठाकुर। IPL 2022 में काफी रोमांचक मुकाबले हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इन रोमांचक मुकाबलों के बीच में जो एक चीज सुर्खियां बटोर रही है वो है खराब अंपायरिंग। लगातार सोशल मीडिया पर लोग खराब अंपायरिंग को लेकर सवाल उठा रहे हैं। लोग अंपायरिंग पर, अ, जिस, जिस स्तर की अंपायरिंग हो रही है उस पर सवाल उठा रहे हैं और तमाम तरह से जो है आईपीएल में बैड अंपायरिंग की वजह से किरकिरी हो रही है पूरे टूर्नामेंट की। अभी हाल ही में एक बहुत ही बड़ा ड्रामा हमें देखने को मिला था। ऋषभ पंत, अ, की टीम और संजू सैमसन की टीम के दौरान जब मैच जारी थी, जब दिल्ली कैपिटल्स और राजस्थान रॉयल्स की टीम आमने सामने थी, उस मैच में भी काफी ड्रामा देखने को मिला था। और उस ड्रामे के बाद अब मुंबई इंडियंस के हेड कोच श्रीलंका के दिग्गज बल्लेबाज mahela jayawardene ने एक बड़े बदलाव की मांग कर दी है और अगर mahela jayawardene की ये मांग स्वीकार कर ली जाती है तो निश्चित तौर पर बैड अंपायरिंग का जो मुद्दा है वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगा या फिर बहुत कम हो जाएगा। पूरा मामला क्या है और Jayawardene ने आखिर क्या डिमांड कर दी है और क्या ये डिमांड पूरी होने लायक है या नहीं, ये आप लोग जज करिएगा। आप लोगों से, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। mahela jayawardene ने डिमांड क्या रखी है ये आपको हम इस वीडियो में बताएंगे। दरअसल दिल्ली कैपिटल्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच में मुकाबला खेला जा रहा था। दिल्ली कैपिटल्स की टीम बल्लेबाजी कर रही थी। मैच का 40वां ओवर जारी था, यानी कि दिल्ली कैपिटल्स की पारी का आखिरी ओवर, अ, जो है वो जारी था और इस ओवर को, अ, कर रहे थे, गेंदबाजी कर रहे थे राजस्थान के तेज गेंदबाज ओबेद मैकॉय और बैटिंग कर रहे थे रोमन पोवेल। ओबेद मैकॉय की एक फुल टॉस गेंद पर रोमन पोवेल ने छक्का लगा दिया और उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का जो खेमा है, अ, वो इस चीज की मांग कर रहा था कि ये नो बॉल है, लेकिन umpire's decision is last decision, इसी के तहत उस बॉल की वजह से, उस डिसीजन की वजह से काफी बहस हुई, काफी गहमा गहमी हुई, यहां तक कि टीम के असिस्टेंट कोच मैदान में, अ, आकर अंपायर से बात करने लगे, जिसके बाद, अ, सभी को जो है फटकार झेलनी पड़ी। ऋषभ पंत को मैच फीस का 100% जुर्माना देना पड़ा, प्रवीण आमरे को एक मैच का जो है बैन झेलना पड़ा, शार्दुल ठाकुर, अ, जो एग्रेसिव नजर आ रहे थे उस दौरान, उनको भी 50% मैच फीस का जुर्माना देना पड़ा। इस पूरे इंसिडेंट के बाद एक सवाल सबके मन में घर करके बैठा हुआ है कि what if अगर ऐसे किसी डिसीजन की वजह से किसी टीम को बहुत तगड़ा लॉस झेलना पड़े, क्योंकि इस मुकाबले में भी बहुत सारे लोगों का मानना है कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम ये मुकाबला जीत जाती अगर वो नो बॉल होता। लेकिन what if, ये तो चलिए आईपीएल का एक नॉर्मल मैच था, लीग का, लीग स्टेज के मुकाबले थे। आप सोच के देखिए अगर ये फाइनल मुकाबला होता या फिर कोई बड़े टूर्नामेंट का बड़ा मैच होता, तब ऐसे एक एक डिसीजंस जो है वो बहुत भारी पड़ते हैं। ऐसे में mahela jayawardene ने कहा है कि जब कभी भी फील्ड अंपायर्स द्वारा ऐसी गलती हो जाती है, अगर ऐसा लगे कि ये क्वेश्चनेबल डिसीजन है, तब ऐसे में third-umpire को खुद हस्तक्षेप करना चाहिए, third-umpire को खुद इस बात की पुष्टि करनी चाहिए कि क्या वो गेंद नो बॉल है, क्या वो गेंद लीगल डिलीवरी है या फिर कुछ और है। तो mahela jayawardene ने तो साफ शब्दों में ये डिमांड कर दी है आईसीसी से। उन्होंने कहा है कि जब कभी फील्ड अंपायर्स द्वारा गलती होती है तो इस पर third-umpire को इंटरफियर करना चाहिए। mahela jayawardene ने इस पूरे मामले पर क्या कहा वो आपको बता। शायद अंपायरों ने भी गलत ही समझा, मगर नियम कहते हैं कि आप इन चीजों की जांच के लिए तीसरे अंपायर के पास नहीं जा सकते। मुझे लगता है कि ये ऐसी चीज है जिसके बारे में बातचीत करनी चाहिए कि इसमें तीसरे अंपायर की भूमिका होनी चाहिए कि वे मुख्य अंपायरों को बताएं कि इस गेंद को आपको चेक करना चाहिए। मुंबई इंडियंस के हेड कोच mahela jayawardene ने साफ कर दिया है और साफ शब्दों में यह मांग कर दी है कि जब कभी मैदानी अंपायर्स द्वारा ऐसे फैसले लिए जाते हैं जो कि क्वेश्चनेबल हो, उन फैसलों के दौरान third-umpire को मैदानी अंपायर से बात करनी चाहिए और ये डिसीजन मतलब चेक करके, थरो करके फिर कोई निर्णय जो है वो लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे एक फैसले से कोई टीम को भारी नुकसान हो जाएगा या फिर कोई टीम इससे बेमतलब में फायदा उठा लेगी। हालांकि ये जो पूरा मामला है ये दिल्ली वर्सेस राजस्थान के बीच मुकाबले का है, जिस वक्त आखिरी ओवर में पूरा गहमा गहमी वाला सिचुएशन था और बाद में जो ऑब्जेक्शन उठा रहे थे यानी ऋषभ पंत, प्रवीण आमरे और शार्दुल ठाकुर, इन सभी पर गाज गिरी है। और अब इस सिचुएशन के पूरे अराइज होने के बाद mahela jayawardene ने साफ कर दिया है कि आईसीसी को इस बारे में कुछ हस्तक्षेप करना चाहिए और नियमों में बदलाव किया जाना चाहिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन वीडियो के एंड में आपसे एक सवाल पूछना चाहेंगे, mahela jayawardene से आप कितने सहमत हैं या फिर आप असहमत हैं? आपके मन में जो कुछ भी हो आप कमेंट के जरिए हमें जरूर बताएं और ऐसे ही अपडेटेड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Sports Fact.